नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त जय कुमार, जो आपके अपने चैनल नो your stocks में आपका स्वागत करता है। फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं hindustan petroleum के बारे में, क्योंकि hindustan petroleum का जो सितंबर क्वार्टर का रिजल्ट है वो आ चुका है और अभी-अभी it means 3 नवंबर 2022 को इनके रिजल्ट को प्रेजेंट किया गया है। तो चलिए देखते हैं कि इनका रिजल्ट किस तरह का रहा है। फ्रेंड्स, इस कंपनी के जो मेजर डेटा है उसे हम पिक किए हैं और आपके सामने जो फिगर यहाँ पे प्रेजेंट हो रहे हैं वे इन करोड़ में प्रेजेंट हो रहे हैं, तो आप इसे इन करोड़ में ही कंसीडर करेंगे। फ्रेंड, इस कंपनी ने जो अपना टोटल इनकम पोस्ट किया है रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन से और अदर इनकम से, वो एक लाख चौदह हज़ार चार सौ संतानवे करोड़ पैंसठ लाख का, जबकि पिछले क्वार्टर में इनका जो टोटल इनकम था वो एक लाख इक्कीस हज़ार आठ सौ उनतीस करोड़ इक्यावन लाख का, जबकि पिछले ईयर सितंबर क्वार्टर में इनका जो टोटल इनकम था वो अट्ठासी हज़ार दो सौ निन्यानवे करोड़ उन्नीस लाख का। तो फ्रेंड्स, अगर आप कंपेरिजन करेंगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो इनका जो टोटल इनकम है उसमें गिरावट दर्ज हुई है, लेकिन वहीं आप कंपेरिजन करेंगे ईयर ऑन ईयर तो इनके टोटल इनकम में इंक्रीजमेंट देखने को मिला है और इनका टोटल इनकम उछलते हुए भी यहाँ पे दिखी है। इसके अलावा अगर एक्सपेंसेस की बात करेंगे तो इस कंपनी ने जो अपना टोटल एक्सपेंस पोस्ट किया इस क्वार्टर में वो एक लाख सत्रह हज़ार चार सौ उनतीस करोड़ छः लाख का, जबकि पिछले क्वार्टर में इस कंपनी ने जो अपना टोटल एक्सपेंस पोस्ट किया था वो एक लाख पैंतीस हज़ार चार सौ अड़तीस करोड़ तिहत्तर लाख का, जबकि पिछले क्वार्टर में it means पिछले ईयर सितंबर क्वार्टर में इन्होंने जो अपना टोटल एक्सपेंस पोस्ट किया था वो पचासी हज़ार नौ सौ साठ करोड़ पैंतालीस लाख का। तो फ्रेंड्स, इनका जो एक्सपेंस है वो इस क्वार्टर में अगर ईयर ऑन बात करेंगे तो इनका ईयरली एक्सपेंस इंक्रीज हुआ है, जबकि क्वार्टरली एक्सपेंस इनका डिक्रीज देखने को मिला है। इसके अलावा अगर आप इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करेंगे तो इस कंपनी ने जो अपना टोटल नेट प्रॉफिट पोस्ट किया है इस क्वार्टर में वो माइनस में किया है और कंपनी को 2475 करोड़ उनहत्तर लाख का कंपनी को लॉस हुआ है, जबकि पिछले क्वार्टर में इनको जो लॉस हुआ था वो आठ हज़ार पाँच सौ संतावन करोड़ बारह लाख का, जबकि पिछले ईयर सितंबर क्वार्टर में कंपनी को शानदार प्रॉफिट हुआ था और एक हज़ार नौ सौ अट्ठारह करोड़ नवासी लाख का ये कंपनी अपना प्रॉफिट जनरेट करती है। तो फ्रेंड्स, अगर आप कंपेरिजन करेंगे ईयर ऑन ईयर तो यहाँ पे बहुत बड़ी गिरावट अभी भी प्रेजेंट हो रही है, लेकिन वहीं पे अगर आप कंपेरिजन करेंगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो कंपनी का जो लॉस है वो कहीं हद तक सुधरते हुए यहाँ पे दिखा है। अगर इनके ईपीएस की बात करेंगे तो अभी भी इनका अर्निंग पर शेयर माइनस में ही है, लेकिन पिछले क्वार्टर की तुलना में इस क्वार्टर का जो रिजल्ट है वो काफ़ी बेहतर देखने को मिला है। और तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। आपका दिन शुभ हो।